रामायण सिर्फ एक कहानी नहीं है, बल्कि ये हिंदू धार्मिक सिद्धांत का एक अनिवार्य हिस्सा है। हिंदू धर्म में रामायण सबसे लोकप्रिय और महत्वपूर्ण महाकाव्यों में से एक है। जगत कल्याण के लिए त्रेता युग में भगवान विष्णु, श्री राम और मां लक्ष्मी सीता के रूप में धरती पर अवतरित हुई थी। पवित्र रामायण में भगवान राम के जीवन की पूरी गाथा का मार्मिक वर्णन है। रामायण का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। रामायण में 7 अध्याय हैं। इन अध्यायों को कांड के नाम से भी जाना जाता है। इन अध्यायों में भगवान राम के जीवन के हर पहलू को विस्तार से बताया गया है। कुछ लोग रामायण को इतिहास मानते हैं और कुछ काल्पनिक कहानी, पर कुछ बातों को नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं किया जा सकता और उनमें से कुछ हैं वो स्थान जिनका उल्लेख रामायण में है। आज भी रामायण कालीन ऐसे कई स्थान हैं जहां श्री राम ने अपने दिन गुजारे थे। आइए उनमें से 10 स्थानों के बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहला है अयोध्या। भगवान राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। रामायण काल में अयोध्या कौशल साम्राज्य की राजधानी थी। श्री राम का जन्म रामकोट अयोध्या के दक्षिण भाग में हुआ था। वर्तमान समय में अयोध्या उत्तर प्रदेश में है, जो आज प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है। यहाँ आज भी उनके जन्म काल के कई प्रमाण मिलते हैं। यहाँ अब राम मंदिर भी बन रहा है। यहाँ हजारों भक्त हर रोज भगवान के दर्शन करने आते हैं। दूसरा है प्रयाग। प्रयाग वो जगह है जहाँ राम, लक्ष्मण और सीता ने 14 साल के वनवास के लिए अपने राज्य जाते हुए पहली बार विश्राम किया था। वर्तमान समय में ये स्थान प्रयागराज के नाम से जाना जाता है और ये उत्तर प्रदेश का हिस्सा है। इस स्थान का जिक्र पवित्र पुराणों, रामायण और महाभारत में किया गया है। यहीं कुंभ मेला भी लगता है। तीसरा है जनकपुर। जनकपुर माता सीता का जन्म स्थान है और यहीं पर भगवान राम और माता सीता का विवाह हुआ था। जनकपुर शहर में आज भी उस विवाह मंडप और विवाह स्थल के दर्शन कर सकते हैं जहां माता सीता और राम जी का विवाह हुआ था। जनकपुर के आसपास के गांवों के लोग विवाह के अवसर पर यहां से सिंदूर लेकर आते हैं, जिनसे दुल्हन की मांग भरी जाती है। मान्यता है कि इससे सुहाग की उम्र लंबी होती है। वर्तमान में ये भारत नेपाल बॉर्डर के करीब 20 किलोमीटर आगे नेपाल के काठमांडू के दक्षिण पूर्व में है। चौथा है चित्रकूट। रामायण के अनुसार भगवान राम ने अपने 14 साल के वनवास में लगभग 11 साल चित्रकूट में ही बिताए थे। ये वही स्थान है जहां वन के लिए निकल चुके श्री राम से मिलने भरत जी आए थे। तब उन्होंने श्री राम को राजा दशरथ के देहांत की सूचना दी थी और उनसे घर लौटने का अनुरोध किया था। भरत ने यहीं से श्री राम की चरण पादुका लेकर राज सिंहासन पर रखकर राज किया था। चित्रकूट में आज भी भगवान राम और सीता के कई पदचिन्ह मौजूद हैं। वर्तमान में ये जगह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच में स्थित है। यहाँ आज के समय भगवान राम के कई मंदिर हैं। पांचवा है दंडकारण्य। चित्रकूट से निकलकर श्री राम घने वन में पहुंच गए थे। असल में यही था उनका वनवास। इस वन को उस काल में दंडकारण्य कहा जाता था। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र के कुछ क्षेत्रों को मिलाकर दंडकारण्य था। यहीं पर भगवान राम ने रावण की बहन शूर्पणखा के प्रेम प्रस्ताव को ठुकराया था और लक्ष्मण ने उसके नाक कान काट दिए थे। इस घटना के बाद ही राम और रावण युद्ध की नींव पड़ी थी। आपको बता दें, दंडकारण्य में छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश राज्यों के अधिकतर हिस्से शामिल हैं। उड़ीसा की महानदी के इस पास से गोदावरी तक दंडकारण्य का क्षेत्र फैला हुआ था। इसी दंडकारण्य का हिस्सा है आंध्र प्रदेश का एक शहर भद्राचलम। गोदावरी नदी के तट पर बसा ये शहर सीता रामचंद्र मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। ये मंदिर भद्रगिरी पर्वत पर है। श्री राम ने अपने वनवास के दौरान कुछ दिन इस पर्वत पर बिताए थे। स्थानीय मान्यता के अनुसार दंडकारण्य के आकाश में ही रावण और जटायु का युद्ध हुआ था और जटायु के कुछ अंग दंडकारण्य में गिर गए थे। दुनिया भर में सिर्फ यहीं पर जटायु का एकमात्र मंदिर है। इस क्षेत्र में आज भी राम के निवास के चिन्ह मिलते हैं और यहाँ पर आकर असीम शांति और ईश्वर की उपस्थिति का एहसास होता है। छठा है पंचवटी। दंडकारण्य में मुनियों के आश्रम में रहने के बाद श्री राम अगस्त्य मुनि के आश्रम गए। यह आश्रम नासिक के पंचवटी क्षेत्र में है, जो गोदावरी नदी के किनारे बसा है। यहीं पर लक्ष्मण ने शूर्पणखा की नाक काटी थी और राम लक्ष्मण ने खर और दूषण के साथ युद्ध किया था। गिद्धराज जटायु से श्री राम की मैत्री भी यहीं हुई थी। वाल्मीकि रामायण अरण्यकांड में पंचवटी का मनोहर वर्णन मिलता है। सातवां है पर्णशाला। पर्णशाला आंध्र प्रदेश के खम्माम जिले के भद्राचलम में स्थित है। रामालय से लगभग 1 घंटे की दूरी पर स्थित पर्णशाला को पनशाला भी कहते हैं। मान्यता है कि ये वही स्थान है जहाँ से सीता जी का हरण हुआ था। हालांकि कुछ लोग मानते हैं कि इस स्थान पर रावण ने अपना विमान उतारा था। इस स्थल से ही रावण ने सीता को पुष्पक विमान में बिठाया था, यानी सीता जी ने धरती यहाँ छोड़ी थी। यहीं पर राम सीता का प्राचीन मंदिर भी है। आठवां है किष्किंधा। किष्किंधा वानर राज बाली तथा उसके पश्चात सुग्रीव की राजधानी थी। रामायण में सुग्रीव बाली के छोटे भाई थे। भगवान रामचंद्र जी ने बाली को मारकर सुग्रीव का अभिषेक लक्ष्मण द्वारा इसी नगरी में करवाया था। किष्किंधा से 1 मील पश्चिम में पंपासर नामक ताल है, जिसके तट पर राम और लक्ष्मण कुछ समय के लिए ठहरे थे। ये कर्नाटक के हम्पी के निकट तुंगभद्रा के निकट पाया गया है। ऋषिमुख नदी के पास स्थित पर्वत जहां सुग्रीव हनुमान के साथ रहते थे, उसे आज भी उसी नाम से जाना जाता है। यूनेस्को ने इस जगह को विश्व धरोहर में भी शामिल किया है। नौवां है रामेश्वरम। रामेश्वरम वो जगह है जहां से हनुमान जी की सेना ने लंकापति रावण तक पहुंचने के लिए राम सेतु का निर्माण किया था। इसके अलावा सीता को लंका से वापस सही सलामत लाने के लिए भगवान राम ने इसी जगह भगवान शिव की आराधना की थी। यहाँ एक मंदिर है जिसे लक्ष्मण तीर्थ और राम तीर्थ कहा जाता है। कहा जाता है यहाँ दो टैंक है जहाँ भगवान श्री राम नहाते थे। एक अन्य कोडी तीर्थ है जहाँ पर कहा जाता है कि भगवान राम ने समंदर में रास्ता बनाने के लिए अपना तीर चलाया था। वर्तमान समय में रामेश्वरम दक्षिण भारत के तमिलनाडु में है। रामेश्वर आज देश में एक प्रमुख तीर्थ स्थल है। यहीं से राम सेतु भी दिखाई पड़ता है। इस सेतु को भारत में राम सेतु और दुनिया में एडम्स ब्रिज के नाम से जाना जाता है। इस पुल की लंबाई लगभग 30 मील है।
यह ढांचा मन्नार की खाड़ी और पाक स्ट्रेट को एक दूसरे से अलग करता है। 10वां है अशोक वाटिका। अशोक वाटिका राक्षस राज रावण के राज्य लंका में एक उद्यान था। ये वो स्थान था जहां सीता के अपहरण के बाद उन्हें बंदी बनाकर रखा गया था। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि उन्होंने रावण के महल में रहने से इनकार कर दिया था और अशोक वृक्ष के नीचे रहना पसंद किया था, इसलिए इसका नाम अशोक वाटिका पड़ा। इसका वर्तमान स्थान हागाला बॉटनिकल गार्डन माना जाता है, जो श्रीलंका के रिजॉर्ट शहर नुवारा एलिया के करीब है। श्रीलंका में नुवारा एलिया पहाड़ों के आसपास स्थित रावण फॉल, रावण गुफाएं, अशोक वाटिका, खंडर हो चुके विभीषण के महल आदि की पुरातात्विक जांच से इनके रामायण काल के होने की पुष्टि होती है। आजकल भी इन स्थानों की भौगोलिक विशेषताएं, जीव, वनस्पति तथा स्मारक आदि बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे कि रामायण में वर्णित किए गए हैं। तो ये थे उन कुछ स्थानों के नाम जिनका वर्णन रामायण में मिलता है और आज भी उनका अस्तित्व है। आपका क्या कहना है, कमेंट्स में बताएं और जुड़े रहे dharmsamvad के साथ। मैं थी तमिश्री, धन्यवाद।